नमस्कार साथियों, डॉक्टर रुमंखना हमियोपेथि क्लीनिक के प्रोग्राम में गवर्फिर आपका स्वगत है साथियों, आज हम बात करेंगे एक इंपोर्टेंट फिसरी की जो लाइफ स्टाइल के कारण शायद हम सबको कभी न कभी हो रहा है या हमारे परिवार में हो रहा है और वहाँ ब्लीडिंग गम्स, मसूडों से खूनाना बहुत सिंपल से छोटी सी बात है लेकिन ये बड़ी बात है, बड़ी बात इसलिए है क्योंकि जिसको मसूडों की तकलीफ होती है इसका दर्द वही जानता है क्योंकि वहाँ उसका पीन सहरा होता है दर्द दो तरह का होता है, एक दर्द जो दिल में हो रहा है तकलीफ से दूसरा वो जो दर्द हो ही रहा है तो दोनों तरह का दर्थ एक जिसके मसूडे में खून आता है और तकलीफ होती वो जेलता है आजकल दातों का इलाज महंगा है और इंपॉर्टेंट भी है इंपॉर्टेंट साथ इसकी इस बात से समझ सकते हैं कि इसके लिए मेटिकल साइंस में अलग से पूरी ब्रांच है डिंटल सर्जिरी की तो यहां बहुत इस्पेसिलाइश्ट काम होता है तो पहली बात तो साथियों है हम ऐसे काम न करें कि हमारे मसोडों से खून आने लगे वहां काम आपको भी पता है कि जो ना करें उन कामों में आ जाता है रात को आप ब्रश जरूर करें दातों को साफ रखें, हैजनिक रखें किसी पार्टी शादी से आएं तो यहीं सो ना जाएं अच्छे से कुल्ला करें, माउट वाश करें, यहां सब करें मैं आपको लंदी बात इसलिए बता रहा हूँ मैं आपसे फिर कह रहा हूँ जिसको दात की तकलीफ होती कि वो दोनों दर्द जेलता है, दिल का भी दर्द जेलता है, कि उसको तकलीफ है, पैसा जाने का भी दर्द जेलता है, क्योंकि दातों का इलाज महंगा है, इस पर स्लाइड इलाज है, पहंगा होना उसका जन्यून है, और जो वो तकलीफ जेला होता है, वो तो आप जानी तो आगे आप परिडुटाइटिस की तरफ चले जाएंगे जो कि एक बड़ी समस्या होगी तो आज हम आपको बताएंगे ब्लीडिंग गम्स को रोपने की दस कारगर होमियोपेटिक दवाएं अचूग दवाएं जो वास्ता में आपको फाइदा देंगे सबसे पहले साथियों जान लेते हैं ब्लीडिंग गम्स होता क्या प्ली गम्स वो इस्टिती होती है कि जब आपके जो दांत होते ह inventory होते हैं इसके बीच में एक लेयर जो आने लगती है जिसको की प्लेक कहते हैं, यहाँ जो एक लेयर होती है, इसमें बैक्टिरिया घ्रोथ होने लगता है और यहाँ बैक्टिरिया ही आपको जो है, वहाँ ब्लड जो आपके गंस में वो लाने की शुरुवात कराता है पहली इस्टी जो साती होती है वो होती ही जिंजीवायटिस गंश में फ्लममेशन हुआ प्लेग बना और ब्लड से गंशाने लगा। वहां तक इस्टिती के उपरड़े है आप घर पर कवर कर सकते हैं अपने द्यान दे कर क्योंकि bacteria outer covering पे होता है जिसको कि आप थोड़ा अपने management से सफाई से hygiene से remove कर सकते हैं वक्त के साथ आपके teeth में टाटार जमा होता जाता है प्लेक्स टाटार में calculate होता है टाटार में convert होता है वह जो heart calculate होते हैं इसके नीचे जो bacteria grow करता है वहाँ आपके लिए एक समस्या बन जाता है और आपको gingivitis की जो बुरी stage है जिसमें कि आपकी teeth की bones हैं गंस की bones हैं उससे मसूरे छूटने लगते हैं वहाँ इस्टिति तक ले जाता है जिसको peritonitis कहते हैं तो आपको इन इस्टितियों से अपने को बचाना है अब वल तो आपको इन दवाओं की जो हम बता रहे हैं वो ज़रुवती ना पड़े और पड़े तो आप इन दवाओं को करके अपने को लापा ले तो यह बात हो गई इसके सिम्टम्स के विशे में, फिर बात आती है इसके कारा, कारण साथ ही गम्स की ब्लीडिंग के कई होते हैं, इसमें प्रमुक तोर पर पहला तो डेंटल हाइदीन का खराब होना ही है, दूसरा विटामिन सी की कमी यानी सकरवी का होना है, तीसा लिक्रीमिया का यानी ब्लड कैं नर्स जो लोग यूस करते हैं, किसी मजबूरी के कारण, उनको तकलीफ होती है, वो कारण है, इस तरह तमाम कारण है, तो आपको टेंटल हाइजीन को ठीक रखना है, आप सब ठीक हो जाएगा, बताते हैं साथियों आपको गम से ब्लीडिंग डोकने की दस कारगर होने होन ना लें, क्योंकि आपके सिंटम और मर्ज के सिंटम आप में और दवाएं भिन हो सकती हैं, इसलिए हमेशा कुसलची की सक से प्रिस्काइब करा के ही दवा लें, बहराल, बताते हैं आपकी जानकारी के लिए आपको होमियोपैथी में गम्स की ब्लीड रोकने की दस कारगर साथियों, नंबर एक दवा हमियोपैथी में जो ब्लीडिंग और गम्स रोकने की है, वहाँ है फॉस्फोरस, फॉस्फोरस वानियम की तीन खुराग 5-5 मिनिट के फासले पर आप इकली ले लें, अगर आपके गम्स की ब्लीड हो रहा है, शाम को आपकी तकलिफिया बढ़ फाइदा दे देंगे, आप पर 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 तीन खुराग फॉस्फोरस ले लीजे, आप देखेंगे कि आपके गम्स की जो ब्लीडिंग है वहार रुख गई और आप रहत महसूस करने लगे, होमियोपैथी में गम्स की ब्लीडिंग रोकने की बहुत कारगर दवा है, थर्टी पावर में दो-दो बून उसी सिती में बहुत कारगर दवा है, जब आपके गम्स से ब्लीडिंग आ रही हो, थोड़ा उसमें बद्बू हो, ओफेंसिव हो, और बहुत ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही हो, खासतोर से रात में हो रही हो, अगर यहां इस सिती आप म में है, तो गम्स की ब्लीडिंग रोखने की बहुत कारगर दवा, मर्सॉल है, मर्सॉल थर्टी, दो-दो बून दिन में तीन बार लेके, आप अपने गम से ब्लीडिंग की समस्या को खत्म कर सकते हैं, फिर साथी में कंडिशन आती है कि आपके पल्सेटिंग टाइप पेन ह पल्स महसूस हो रही हो दातों में, एक अध्वाबिंग टाइप पेन यह है, पल्स महसूस हो रही हो दातों में, अगर यहां इस्तिती और मुझ से बद्बू आ रही है और आपका जो बाडी कांस्टिटूशन है, वो फिर फैट और फ्लाइबी है, आप गोरे हैं, मोटे है तो आपकी ट्रक अफड़ चोईस कलकेरिया कार्व है, कलकेरिया कार्व थर्टी रो दो बून दिन में तीन बार आप उस कंडिशन में ले सकते हैं, खास्तोर से महिलाएं, कि जब उनके पल्स एटिंग टाइप पेन हो रहा हूँ, पल्स ऐसी दाग में महसूस हो रही हो, उ और महिलाएं जो है, वो फियर फैट इंफ्लै भी हो, यानि हाइड्रोजिनोइट वाटर भरा कांस्टिवशन हो सेल्स का, तो ट्रक अफड़ चोईस आपका कलकेरिया कार्व है, कलकेरिया कार्व के मरीश को सर्थी भी जादा लगती है, या सिम्टम्स हो तो आप कलकेरिया जाती है साथियों कि आपका जो गम से डिश्चार्ज हो रहा है, उसमें नीला पन है, लाल नीले रंग का, ब्लूइश रेट कलर का बलड है, और वो कोगलेट हो रहा है, और वो बदबूदार है, अगर यहाँ इस्तिती है, तो इसको ठीक करने के हो में पहती है, बहुत कार पूरी तरह ठीक हो गए, तो अगर आपके ओफेंसिब डिश्चार्ज है, बॉडी में कहीं भी ओफेंसिब डिश्चार्ज है, तो क्रियो जोट उसको ठीक करने की सबसे कारगर होमियोपेथिक दबा है, फिर एक कंडिशन आती है बड़ी थोड़ी अजीव हो गरीब है कि म मेंस्ट्रॉल टाइम पे आपको ब्लीडिंग हो रही है, गम से भी, तो होमियोपेथि में इसको रोपने की बहुत अच्छी दबा से ड्रॉन है, आप से ड्रॉन थार्टी दो दो कौन दिन में पर दे ले लें, आप देखेंगी कि आपका जो यहां मेंस्ट्रॉल साइकल के मसूरों से लगातार खून आया जा रहा है, तो अगर यहां इसकी आप में है, तो इसको ठीक करने की होमियोपेथि में बहुत कारगर दवा है, और दवा का नाम है हीमे मिलिस वजिनेलिस, हीमे मिलिस थार्टी दो दो बून दिन में तीन बार आप उस कंडिशन में ले सकते हैं, जब आपके लगातार ब्लड आया जा रहा है, मसूरों से और दातों में भी बहुत दर जाए, तो अगर यहां टूते की कंडिशन है और frequent या continuous bloody discharge गम से हो रहा है, तो हीमे मिलिस थार्ट अप इसको ले के लाप राप्त कर सकते हैं, फिर एक इस सित्थी आती साथियों क कि आपको bleeding of gums हो रहा हो और आपके दास सड़ने लगे हो, tooth का decay भी हो रहा हो, अगर यहां कंडिशन साथियों आप में हो कि decay of tooth के साथ आपका bleeding of gums हो, तो इसको ठीक करने की golden remedy साथियों calcarea floor है, आप calcarea floor 6 x power में, चर-चर खुराग दिन में चार बाल ले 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 हैं, एक ब bleeding of gums है, यहां भी रुख जाएगा और आपका 2,2,2,2,2,2 भी रुख के आपको स्वास्त की और बेतर स्वास्त की और ले जाएगा, फिर साथियों कंडिशन आती है कि जरा सा भी कुछ touch हुआ, कुछ खाया पानी भी पिया तो blood आने लगा मसूडों से, अगर इतना frequently किसी touch या छूने से भी आपके blood आने लगता है, गम से, तो इसको ठीक करने की हुवियोपैथी में बहुत कारगर दवा है, और दवा का नाम है बुविस्टा, आप बुविस्टा थार्टी दो दोगून दिन में तीन बार ले सकते हैं, आपके gums की bleeding जो लगातार frequent बार बार हो र तकलीफ रात में जादा बढ़ रही हो, और प्यास बहुत लग रही हो, तो अगर यह स्थिती हो कि आपके थर्ष्ट बहुत जादा हो, रात में आपकी तकलीफ बढ़ रही हो, तो उसे स्थिती में bleeding रोकने की दातों से, गम से बहुत कारगर दवा है, लेकासिस, आप लेक सूप रहा है, बार-बार आपको पानी पीने के इच्छा हो रही है, तो इन तीनों सिम्टम को जो है, लेकासिस रिलीफ करा के आपको ठीक करके आपकी समस्या करेगी, फिर एक कंडिशन आती है साथियों, गमस की bleeding में कि आपके मसूडों में pain हो रहा है, और वहां throbbing type हो र थ्रॉबिंग type हो रहा हूँ, धरकन type हो रहा हूँ, अगर ऐसी इस्थिती आप में हो रही हो, और आप इससे परिशान हो तो इसको ठीक करने के हुम्यों पैटी में बहुत कारगर दबा है, और दबा का नाम है हीपर सल्फ, आप हीपर सल्फ, सटी दो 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 गून दिन में तीन बार ले लें, आप देखेंगे कि आपका throbbing type pain जो कम स्मूरा यहां भी खतम हो गया और आप पूरी तरह क्योर हो गये, फिर साथी में कि स्थिती आती है कि आपको जरा सा भी ठेस लगी, मतलब ठेस का मतलब टच हुआ और चोट महसूस हो रही, पेन महसूस हुआ और आप गब से ब्लीडिंग होने लगी, तो अगर यहां समस्य आप में है, तो इसके ठीक करने के होंगो पहती है, बहुत कारदवा इस्टैफिस सैग दिया है, आप इस्टैफिस सैग दिया है, थर्टी दो तो बोंदिर में तीन बार लेके लाप रात कर सकते हैं, अपनी ब्ल के साथ है, आपको ब्लड आने लगा, तो उसे सिती को ठीक करते हैं, होमियोपैथी में नंबर एक दवा है, और दवा का दाम है कार्बो वेज टिपलेस, कार्बो वेज थर्टी दो तो बोंदिन में तीन बार आप उस कंडिशन में ले सकते हैं, कि जब आपको सुआ ब्रश करते ही खून आने लगा, और आपके मसूडे सिकुडने लगे, कॉंस्टिक्शन होने लगा, दातों को छोडने लगे, अगर यहाँ कंडिशन आप अपने में देखते हैं, तो आप कार्बो वेज का इस्तमाल करके यहाँ कंडिशन दुबारा ना देखने की अपनी विवस् ठंडा भी बहुत लग रहा है दातों में, घरम भी बहुत लग रहा है और बलड भी गम से आ रहा है, तो अगर यहाँ कंडिशन हो और तो आपको इससे सितिको ठीक करने की होमियोपेथियों बहुत कालगा दबर नैट्रम यूराटिकम हैं, आप नैट्रम यूर वन येम प गया है, नैट्रम यूर के मरीज में एक खाथ बात और होती है, उसको नमकीन चीज़े खाना पसंद होता है और थोड़ा शॉर्ट टेमपर होता है, और यहाँ सिंटम्स आपने हैं, तो नैट्रम यूराट्रम यूराट्रग ब्लीडिंग को रोक देगी, एक सिंटम है साथ मेनोपास की तरह बढ़ रही हो, या फिर उनका पीरियड डिले हुआ हो, तो उस इस्तिती में गंफ ब्लीडिंग को रोकने की बहुत कारगर दवा कलकेरिया कार्वो निकम है, आप कलकेरिया कार्व थर्टी दो दो गूं तीन बार मरीज को देकर उसकी गंफ ब्लीडिंग क को रोक सकते हैं, और उनके मेनोपासल सिंटम्स और जो मेंस्ट्र साइकल का डिरेंग्मेंट है, उसको भी ठीक कर सकते हैं, ये साथियों को दमायती होमियोपेथी में आपके गंफ की ब्लीडिंग को रोकने की, इसमें मैंने काफी सिंटम करने की कवर करने कोशिशिस लिए क्योंकि अगंभीर विसाइक क्योंकि जिंजी वाइटिस से ही परिडुनाइटिस की तरफ पढ़ता है और वहाँ एक बहुत पेंफुल और इग्जॉस्टिफ कंडिशन होती है, ये जो दमायें बताइए साथियों यहां आप किसी कुसल चिकिसक से प्रिस्काइब कराके ही लीजेगा क्योंकि दवा आपके साथ से भिन भी हो सकती है, अगर आपके मन में कोई क्वरी हो साथि हो तो आप नोटिफिकेशन पैनल में अपनी क्वरी को छोड़ दें या फिर हमारे वाट्साइप नंबर चुरानवे पंदा सास और चासी ती पर अपनी क्वरी वाट्सा और बेल नोटिफिकेशन क्लिक करके योही सबसे पहले सबसे नए वीडियो अपने पास राप्ट करते रहिएगा, आपका साथियों इतनी देर हमारे साथ देने के लिए और बातों को समझने के लिए बात समझेंगे तो समाच को लाप पहुँचेगा, इसलिए बातों को सम व समाच करें नए ञादा नए प्रोग करते हमारे साथियों थ这।सा अवारे साथियों चटे क की लाता हैं से विएज़ कैणे के लिएधियों झाते हमारे आपका सबसे देपी याद करते हमारे साथियों इतनी देने के लाद किए थे साना श practiced पोड़ Vergleichा रहिए गstesना में औ लुट जब जाए लुट जाए गुट लुट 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 कर दो